नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं Ambani और Adani की, कि आखिरकार इन्होंने ये जंग कैसे जीती है। जंग कौन सी? पैसे को कमाने की। Adani समूह जो है वो आज इतना आगे निकल चुका है, खास तौर पर इस 2024 के अंदर। एक रिपोर्ट आने के बाद Adani ग्रुप के शेयर्स इतने ज्यादा हाइक पर जाते हैं कि Adani ने खुद नहीं सोचा होगा कि वो विश्व के अंदर जो रिचेस्ट लिस्ट है उसके अंदर एक बेहतरीन मुकाम जो है वो हासिल करेंगे। लेकिन आखिरकार ये कहानी जो है वो कैसे चलती है और Ambani से आगे Adani कैसे निकल जाते हैं। पहली बात तो ये कि क्या वाकई में Adani के ऊपर कोई पॉलिटिकल हाथ था? हम लोग इस बात से इनकार नहीं कर सकते हैं। खास तौर पर जब 1990s की बात की जाए तो Adani को जो जमीनें मिली थी वो बहुत कम दाम पर मिली थी। हम लोग बात करें कि 1994 के अंदर आप मान के चलिए कि एक रुपए प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से Adani को जमीनें मिलती है। लेकिन जब मोदी की सरकार बनती है गुजरात के अंदर तो मोदी जी ने पंद्रह रुपए प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से Adani समूह को जमीन दी थी और उसका कमाल आज देखिए। तो इस बात से तो हम लोग इनकार कर ही नहीं सकते हैं कि पॉलिटिकल कोई भी कंट्रीब्यूशन जो है वो नहीं रहा है। लेकिन फिर भी बात यह है कि पूत के पैर जो है वो पालने में दिख जाते हैं कि कितना आगे जाएगा, मतलब लंबी रेस का घोड़ा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज हम लोग इस लेक्चर की, और बहुत बेहतरीन लेक्चर जो है वो होने वाला है। और खास तौर पर क्या वाकई में कंपैरिजन ठीक है? देखिए कंपैरिजन ही ठीक नहीं है, कहीं ना कहीं जो है वो यहां पर मिस्टेक है। यहां पर ये जो व्यक्ति आप लोग देख रहे हैं, Ambani साहब आप लोग देख रहे हैं, मुकेश Ambani सोने की चम्मच लेकर पैदा होते हैं। इनके पहले से ही पृष्ठभूमि ऐसी बनी हुई थी कि पैसे कमाना इनके लिए बहुत आसान था। जबकि यहां पर हम लोग बात करें Adani की, जो कि अपने भाई के साथ में एक फैक्ट्री के अंदर काम करते हैं और धीरे-धीरे इन्होंने एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू किया और आज जाकर जो है वो वर्ल्ड के अंदर रिचेस्ट लिस्ट के अंदर शामिल हो चुके हैं। तो पहली बात तो यह है कि कोई कंपैरिजन नहीं है। अगर कंपैरिजन हो तो फिर Adani और धीरूभाई Ambani के बीच में हो सकता है, क्योंकि ये फर्स्ट जनरेशन है और धीरूभाई Ambani फर्स्ट जनरेशन थी। तो कंपेयर जो है, हाँ Adani का कोई बेटा होगा उसका कंपैरिजन हम लोग मुकेश Ambani के साथ में जरूर कर सकते हैं, ये इतना जो है वो बर्दाश्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हाल ही के अंदर हम लोग देखते हैं कि जैसे ही हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आती है 24 जनवरी को, 24 जनवरी 2023 को, उसके बाद में Adani के शेयर्स बहुत धड़ाम से नीचे गिरते हैं, लगभग साढ़े चार सौ रुपीस के आसपास आ जाते हैं और आज आप लोग देखिए कि आसमान छू रहे हैं। उसके बाद में एक दिन के अंदर, सिंगल डे में Adani ने इतनी ग्रो किया कि एक दिन के अंदर 7.7 बिलियन डॉलर जो है वो अपने पूरे की पूरी संपत्ति में ऐड करने के बाद अब ये जो है वो वर्ल्ड के अंदर कौन से नंबर पर आ चुके हैं बताइएगा। एशिया में तो नंबर वन पर आ चुके हैं, ठीक है।
कॉलेज ड्रॉप आउट रह चुके हैं गुजरात से, लेकिन फिर रिचेस्ट बिलियनियर बन चुके हैं एशिया के अंदर। और अब बात करते हैं कि आखिरकार इनकी कहानी कैसे रही है। सुनिएगा बड़ा ध्यान से कौन कौन सी कंपनीज़ इनकी है। अगर हम लोग शेयर मार्केट की बात करें तो शेयर मार्केट के अंदर 10 ऐसी कंपनियाँ हैं जो कि शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट है। अभी मैं हाल ही में शेयर देख रहा था इनके कि पिछले तीन चार दिनों के अंदर इनके शेयर जो है वो आसमान छूने लग गए हैं। कारण यह है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की हाल ही में रिपीट रिपोर्ट आई और उन्होंने क्लीन चिट दे दी है Adani ग्रुप्स को कि इनका जो है हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई थी उससे कोई लेना देना नहीं है, वो रिपोर्ट झूठी थी और Adani जो है वो अपना काम बहुत बेहतरीन तरीके से कर रहे हैं। हाल ही में अगर हम लोग देखें तो Adani पावर्स के आप लोग शेयर देखिए बहुत ज़्यादा हाइक पर हैं, जो कि थर्मल पावर जनरेशन का काम करती है। Adani एंटरप्राइजेज जो कि नेचुरल रिसोर्सेज का काम करती है। यहाँ पर आप लोग देखिए कि Adani ग्रीन एनर्जी जो कि रिन्यूएबल पावर जनरेशन का काम करती है, Adani सोलर जो कि सोलर मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है, Adani विंड जो कि विंड टर्बाइन के लिए काम करती है, जैसे सुजलोन कंपनी आप लोगों ने देखा होगा, ठीक वैसे ही यहाँ पर Adani एनर्जी सॉल्यूशन लिमिटेड जो कि पावर जनरेशन का काम करती है। मतलब गला सूख रहा है इनकी कंपनियों के नाम लेते लेते। Adani एनर्जी सॉल्यूशन जो कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है, गैस डिस्ट्रीब्यूशन का Adani टोटल गैस लिमिटेड, इसके शेयर जो है वो आप लोग चेक कीजिएगा कि लगभग 1100 के आसपास में शेयर बने हुए हैं। मेरे एक जानने वाले हैं, उनको मैंने जब आज से दिसंबर के स्टार्टिंग में शेयर दिलाए थे तो 702 रुपए का एक शेयर दिलाया था और उन्होंने अपने शेयर लगभग साढ़े बारह सौ पर जाकर बेचे थे। तो देखिए कितना मुनाफा हुआ था एक महीने के अंदर अंदर ही। लेकिन अभी जो है वो 1100 के ऊपर शेयर बने हुए हैं एटीजीएल के, Adani टोटल गैस लिमिटेड के। तो बहुत सारी कंपनियाँ जो है वो इनकी है, लेकिन आखिरकार इतना बड़ा साम्राज्य जो है वो कैसे बनाया? देखिए राजनीतिक पॉलिटिकल हाथ कितना भी क्यों ना हो, लेकिन जब तक खुद के दिमाग के घोड़े ना दौड़ रहे हो तब तक चाहे कोई बड़े से बड़ा हाथ क्यों ना रख दे, आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं। देखिए 2020 की गणित यहाँ पर देखिए 2020 के अंदर यहाँ पर Ambani बहुत ऊपर थे 59 बिलियन डॉलर जो है वो इनकी संपत्ति थी, जबकि यहाँ पर इनकी गणित केवल 10 की ही है। फिर 2022 के अंदर Ambani से ऊपर जो है वो निकलते हैं Adani 88.5 बिलियन डॉलर और फिर Ambani है 87.9 बिलियन डॉलर। आपको जो है ये गणित समझ में नहीं आ रही होगी, मैं अभी थोड़ा सा आसान भाषा में आप लोगों को ये बता देता हूँ। डेली जो एडिशन करते हैं Adani साहब वो है 36 मिलियन डॉलर। 36 जो है वो मिलियन डॉलर ये तो पर डे का डेली एडिशन टू वेल्थ है, जबकि Ambani साहब की यहाँ पर नोट की केवल दो ही गड्डियाँ रखी हुई हैं 1.8 1.8 जो है केवल इतनी सी। तो यहाँ पर ये बड़ा अमाउंट और यहाँ पर, और यही डिफरेंस बनाता है कि Adani ने आज जो है पूरे एशिया के अंदर नंबर वन का खिताब हासिल कर लिया है। लेकिन ये किया कैसे उसके बारे में आज जो है वो हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। और खास तौर पर इनकी पूरी जो बायोग्राफी है, ऑटोबायोग्राफी है, या फिर हम लोग कहें कि इनकी जीवनी जो है वो भी हम लोग देखने वाले हैं, किस तरीके से एक बहुत छोटा सा आदमी इतना आगे निकल गया है। इनके बंदरगाह देखिए, कांडला बंदरगाह या हम लोग कहें कि मुंद्रा पोर्ट, मुंद्रा पोर्ट वो पहला टर्निंग पॉइंट था जहां से Adani ने शुरुआत की। पहला वो पोर्ट था जिसको खरीदा और वहां से पोर्ट की शुरुआत होती है और Adani की जो गणित है आगे बढ़ने की वो यहीं से शुरुआत, शुरुआत हो जाती है मुंद्रा पोर्ट से। फिर मुंबई है, जेएनपीटी है, मोरमीगांव है, मैंगलोर है, कोची है, तूतीकोरिन है, चेन्नई है, एनोर है, विशाखापट्टनम है, पारादीप है, हल्दिया है, कोलकाता है। इतने सारे पोर्ट जो है वो आज Adani के पास है। मतलब हर तरफ जो है वो Adani ही Adani है। आप लोगों के लिए 75 डेज का एक course जो है वो शुरू किया गया है जिसमें आप लोग एडिक्शन से मुक्त हो सकते हैं, फ्री हो सकते हैं। 75 टेक्निक्स जो हैं वो आप लोगों की बताई जाएंगी, आप लोगों को बताई जाएंगी और डेली आप लोगों से लाइव मुलाकात होती है। शाम को आप लोगों से मुलाकात होती है, आप लोगों के जो व्यूज वगैरह हैं उनको शेयर किया जाता है। 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जाती है, 75 रियल स्टोरीज हम लोग शेयर करते हैं, 75 शॉर्ट्स के थ्रू जो है आपको अवेयर करने की कोशिश की जाती है। आप लोगों को ये बैच जो है वो ज्वाइन करना है, 5 जनवरी से शुरू हो चुका है। 75 डेज का हार्ड चैलेंज है, कोड यूज कीजिएगा चैलेंज, जिससे आप लोग इससे कनेक्ट हो सकते हैं। और जिस दिन भी आप इस course से कनेक्ट होंगे तभी से आपका 75 डेज का हार्ड चैलेंज जो है वो शुरू हो जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं पहले Ambani से। Ambani सोने की चम्मच लेकर जो है वो पैदा होते हैं और Ambani की एजुकेशन आप लोग देखेंगे तो यहां पर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से इन्होंने जो है वो एमबीए करना शुरू किया था, लेकिन वहां से ड्रॉप आउट हुए। तो Ambani जो है जिन्होंने इंजीनियरिंग कर रखी है Mumbai Institute of Chemical Technology and then drop out of MBA, MBA से फिर यानी ग्रेजुएशन कंप्लीट की और एमबीए से जो है ये ड्रॉप आउट हो गए थे। इसके बाद में इन्होंने अपने पिता धीरूभाई Ambani की हेल्प की, जो कि पेट्रोकेमिकल्स की कंपनी के अंदर जो है उसको इंडस्ट्री को रन करते थे और उसी की सहायता से ये आज जो है वो भी इन्होंने काफी नाम कमाया है। He then expand the company several folds of made massive belt in the telecom and retail. Telecom और रिटेल की अगर हम लोग बात करें तो जिस समय जियो कदम रख रहा था भारत के अंदर, उस समय इनके जो भाई थे, ठीक है, अनिल Ambani, उनके पास में बहुत बड़ा नेटवर्क था। यह वाकई में बहुत रियल घटना है। होता क्या है कि मुकेश Ambani के पास में, मुकेश Ambani ये चाहते हैं कि मैं पूरे भारत के अंदर फ्री इंटरनेट जो है वो पहुंचाना चाहता हूं बहुत जल्दी, लेकिन उनके पास में नेटवर्क नहीं था ऑप्टिकल फाइबर्स का। फिर वो बात करते हैं अनिल Ambani से कि यार दोनों भाई तो हैं, कोई बात नहीं, पहले के जो भी बात हो रखी है उनको भुला देते हैं। दोनों के बीच में बातचीत होती है और ये बातचीत होती है कि भाई अनिल Ambani का जो पूरा नेटवर्क फैला हुआ है आरकॉम का, रिलायंस कम्युनिकेशन का, उसका इस्तेमाल कौन करेगा? मुकेश Ambani करेगा। और इसके लिए 1200 करोड़ रुपए के अंदर दोनों के बीच में क्या होता है, लेन देन होता है। लेकिन दोनों के बीच में जो डिस्प्यूट को खत्म करवाने वाली कौन थी? इनकी मदर थी। इनकी माँ जो है वो दोनों लोगों से बातचीत करती है, दोनों भाइयों से बातचीत करती है और कहती है कि बिजनेस जो है वो मिलके साथ करो। तो यहां पर अंबानी जो है वो बेसिकली एक सोने की चम्मच लेकर पैदा हुए हैं, पहले से इनका बैकग्राउंड जो है बड़ा स्ट्रांग रहता है। आते हैं हम लोग Adani के ऊपर। तो Adani जो है उनकी फैमिली जो कि आगे बढ़ती है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को, टेक्सटाइल ट्रेडर्स को लेकर, सात भाई, सात भाई हैं ये, इनमें से एक भाई जो है वो अहमदाबाद के अंदर रहता है जो कि प्लास्टिक्स का काम करता है। जैसे प्लास्टिक की जो पैकेजिंग आती है, पॉलिथीन की जो पैकेजिंग करते हैं, उसके, उसका जो है वो काम करता था इसका भाई। अब जब इन्हों, इनको जरूरत पड़ी कि यार हमको जो है आपकी हेल्प चाहिए, तो इन्होंने, मतलब इनके जो भाई हैं, Adani के जो भाई हैं, उन्होंने अहमदाबाद के अंदर Adani को बुलाया कि भाई आइए यहां पर थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन दिखाइए। लेकिन Adani जो है उनका बैकग्राउंड इतना स्ट्रांग नहीं था, कॉमर्स डिग्री इनके पास में थी गुजरात यूनिवर्सिटी से, लेकिन इन्होंने ड्रॉप आउट किया। फिर डायमंड ट्रेड करने लगे कहां पर, मुंबई के अंदर। फिर इन्होंने अपने जो भाई हैं उनके साथ में प्लास्टिक जो मोल्ड्स होते हैं, जो ग्रेनुअल्स होते हैं, प्लास्टिक के छोटे छोटे दाने होते हैं, उनको एक फॉर्म के अंदर जो है वो कन्वर्ट करना पड़ता है, उसके अंदर कंट्रीब्यूशन करना इन्होंने शुरू कर दिया। लेकिन क्या हुआ, इनको बाहर से यानी कि इंपोर्ट करने की जरूरत पड़ रही थी, क्योंकि डोमेस्टिक जो मार्केट था वहां पर इनकी रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं हो पा रही थी, क्योंकि इनको प्लास्टिक की जरूरत थी, लेकिन डोमेस्टिक मार्केट इनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं कर पा रहा था। इसलिए Adani साहब ये कहते हैं कि हम लोग जो है वो भारत के बाहर से इंपोर्ट करेंगे उस प्लास्टिक को, और प्लास्टिक को इंपोर्ट करके फिर हम लोग जो है इसकी मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। ठीक ऐसा ही हुआ और Adani को यह पता लग जाता है कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के अंदर गजब का पैसा है, इसीलिए इन्होंने सबसे पहले Adani एक्सपोर्ट जो है इसका काम शुरू किया और इस नाम से कंपनी को स्थापित भी कर दिया। लेकिन फिर यही कंपनी जो है वो बाद में Adani एंटरप्राइजेस बन जाती है, जो कि कोल के, पावर के, रियल एस्टेट के, एग्रो प्रोडक्ट्स के, ऑयल एंड गैस के प्रोडक्ट में, फाइनेंशियल सर्विसेज, पोर्ट के अंदर, बहुत सारी कंपनीज के अंदर ये जो है अपना एक्सपांड करते हैं। तो एक छोटी सी स्टोरी है Adani की कि कैसे जमीनी स्तर पर, इसीलिए मैंने पहले कह दिया था कि इनका कंपैरिजन नहीं है। अगर धीरूभाई Ambani और Adani का कंपैरिजन किया जाए तब तो हम लोग ठीक मानेंगे, क्योंकि वही जो है ये इनकी फर्स्ट जनरेशन थी। यहां पर देखिए आप लोग कि ये तो स्टोरी मैंने आप लोगों को बता ही दी है, ठीक है। अब देखिए 8 फरवरी 2022 को, 8 फरवरी को 2022 को Adani total wealth surpass that of Ambani. Ambani को जो है क्रॉस करते हैं किस प्रकार से, Adani jump up to 10th spot. Adani का नंबर कौन सा है, 10वां नंबर पर है, लेकिन Ambani जो है वो 11 नंबर पर पहुंच जाते हैं। तो Ambani को सरपास किया है Adani ने कब, 8 फरवरी 2022 को। ये डेट्स जरूर याद रखना आप लोग, क्योंकि मैं बात करने वाला हूं हिंडनबर्ग रिपोर्ट की, मैं बात करने वाला हूं सुप्रीम कोर्ट के क्लीन चिट की, तो वहां पर वो डेट जो है वो हमारे काफी काम में आने वाली है, ठीक है।
धीरे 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 Ambani जो है वो पिछड़ते चले जाते हैं, लेकिन अचानक क्या होता है कि इंडस्ट्रीज के अंदर जो स्टॉक मार्केट है वहां पर Ambani के शेयर वापस से ऊपर की तरफ जाते हैं, ठीक है, दो सेशंस के अंदर, और Ambani regain the tag of Asia richest person. Ambani जो है वापस से एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति जो है वो बन जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 2023 के अंदर Adani जो है उनके लिए 2023 बहुत खराब रहा है। क्यों? क्योंकि सेलिंग एक्टिविस्ट जो शॉर्ट सेलिंग कंपनी है हिंडनबर्ग, अब हिंडनबर्ग का भी इतिहास जो है वो बड़ा जबरदस्त रहा है। 2018 के अंदर एक व्यक्ति जो कि बहुत बड़ी एमएनसी को छोड़कर खुद की कंपनी को स्थापित करता है इस चीज के लिए कि मैं दूसरों की जो है वो पोल खोलूंगा, तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आती है और उसके बाद में Adani के जो शेयर्स हैं वो नीचे की तरफ डाउनफॉल होना शुरू हो जाते हैं। तो two days before the report break, मतलब ये हिंडनबर्ग ने जो अपनी रिपोर्ट को ब्रेक किया उससे पहले Adani की जो नेट वर्थ थी वो 121 बिलियन डॉलर थी। आपको ये नंबर समझ में नहीं आ रहे होंगे, अभी मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं थोड़ी देर बाद में, रुकिएगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आती है तो वो जो 121 बिलियन डॉलर की जो संपत्ति थी, वेल्थ थी, वो 40 बिलियन डॉलर पर आ जाती है। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जहां पर शेयरों की कीमत, जो शेयर्स थे उनकी कीमत 2500 थी, वो गिरकर 480, 460 के आसपास में पहुंच जाती है, ठीक है। 5 जनवरी 2024 को क्या होता है, 5 जनवरी 2024 को सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट आती है और एक दिन के अंदर ही, केवल एक दिन के अंदर ही Adani ने तिरसठ हजार करोड़ रुपए जो है वो अपनी वेल्थ के अंदर जोड़े और फिर ये Ambani से आगे निकल जाते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आपको ये गणित जो है वो समझ में नहीं आ रही होगी कि सर ये बिलियन डॉलर बिलियन डॉलर समझ में नहीं आ रहा है। रुकिए, मैं समझाता हूं आप लोगों को। अब जो है Adani वो बेसिकली इंडियाज रिचेस्ट पर्सन बनते हैं और विश्व के अंदर 12वां स्थान जो है वो Adani का बन जाता है। तो Adani की नेट वर्थ जो है वो 97.6 बिलियन डॉलर है, जबकि Ambani की 97 बिलियन डॉलर है। इसको इस तरीके से समझिए, जो विश्व के रिचेस्ट पर्सन है एलोन मस्क साहब, एलोन मस्क जो है उनको ये मानिए कि उनकी जो नेट वर्थ है वो है 18 लाख करोड़, है ना, मतलब 18 लाख करोड़ जो है वो इतनी है। फिर अगर हम लोग Adani की बात करें तो Adani जो है वो अभी है आठ लाख, आठ लाख बारह हजार करोड़ रुपए, आठ लाख बारह हजार करोड़ रुपए, जबकि Ambani जो है वो है आठ लाख छह हजार करोड़ रुपए, ठीक है। इतना डिफरेंस है, एक दिन के अंदर ये डिफरेंस जो है वो क्रिएट किया गया है। बोलो सर अभी भी समझ में नहीं आया, वापस समझिए। जब कोविड का टाइम पीरियड था तो कोविड के टाइम पीरियड के अंदर मोदी जी ने कहा था कि हम लोग 10 लाख करोड़ रुपए जो है वो राहत पैकेज के रूप में अनाउंस करते हैं।
कुछ समझ में आया? तो आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर कि जो एलोन मस्क है वो 18 इनकी है, नंबर समझ लीजिए, फिर यहाँ पर 8 है और यहाँ पर डिफरेंस देखिए, केवल एक दिन के अंदर तिरसठ हजार करोड़ रुपए ऐड करके Adani जो है वो एक कदम ऊपर की तरफ बढ़ जाते हैं। लेकिन कैसे दो साल के अंदर इनकी संपत्ति जो है वो 900 प्रतिशत जो है वो बढ़ जाती है। मतलब हमेशा जब इन्होंने जंप किया है तो मल्टीपल्स के अंदर जंप किया है, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, इस तरीके से। तो ओवर फाइव फोल्ड जंप, पाँच यानी कि फाइव फोल्ड मतलब जिसको हम लोग कहते हैं कि पाँच गुना जो जंप करता है in the market of capitalisation, इनकी, इनकी जो शेयर्स थे, इनकी जो कैपिटलाइजेशन है, इनकी जो हम लोग कहते हैं कि पूंजी जो होती है वो पाँच गुना दस गुना तक जो है वो बढ़ जाती है, ठीक है। लेकिन फिर क्या होता है, Adani, जैसे Adani टोटल गैस है, है ना, एटीजीज की मैंने बात की थी, शेयर लगभग 1100 के आसपास में है। Adani ग्रीन्स की हम लोग बात करें, Adani एंटरप्राइजेस की बात करें, तो ये मल्टीपल्स टाइम जो है इनकी संपत्ति बढ़ रही थी क्योंकि शेयर मार्केट इनका काफी हाई जा रहा था। Adani एंटरप्राइजेस जो है वो 730 प्रतिशत, समझ रहे हैं आप लोग, 100 प्रतिशत नहीं, उसका भी सात गुना, 730 प्रतिशत जो है इनके शेयर मार्केट की वैल्यू बढ़ती है। Adani ट्रांसमिशन 500 प्रतिशत, Adani पोर्ट 95 परसेंट, गजब। मतलब देखिए क्या ही कमाल चल रहा है इधर तो, है ना, क्या ही कमाल चल रहा है। और हम लोग यहाँ पे लेक्चर ले रहे हैं, कहाँ पहुँच रहे Adani Ambani. तो 8 फरवरी 2022 को Adani विलमार जो है वो एक नई कंपनी जिसको हम लोग कहते हैं कि जो कि फूड इंडस्ट्रीज के अंदर पहली बार कदम रखते हैं, फॉर्च्यून वगैरह जो है वो सब Adani के हैं, एनडीटीवी Adani का है, ठीक है। तो Adani ग्रुप एडेड 34,000 यानी कि 34,500 करोड़ रुपए जो है उनके मार्केट वैल्यू के अंदर ऐड होते हैं food and oil joint venture Adani Wilmar. तो Adani विलमार जो है वो कंपनी 34,500 करोड़ के अंदर खड़ी होती है। और फिर आप लोग देख सकते हैं कि कुछ ज्यादा ही गणित जो है यहाँ पर चल रही है। Adani की नेटवर्थ जो है वो आठ सौ चौरानवे करोड़। ये सब हुआ कैसे, है ना, ये सब चल कैसे रहा है? क्योंकि Adani ने जहाँ जहाँ कदम रखा है वहाँ वहाँ इस व्यक्ति को जो है फायदा हुआ है, चाहे वो पोर्ट की, जो है पोर्ट के डायमेंशंस के अंदर हो या फिर हम लोग कहें कि वो ग्रीन एनर्जी की तरफ हो, हर जगह जो है वो फायदा ही फायदा देखने को मिला है। भाई बात सीधी सीधी बात यह है कि कहीं ना कहीं पॉलिटिकल जो है वो तो हेल्प है ही, उसे तो हम लोग इनकार ही नहीं कर सकते, लेकिन अगले व्यक्ति ने जो है वो काफी अच्छा बैलेंस क्रिएट किया है। तो by the September of 2022 Adani had become the world second richest man after the replacing Amazon, कौन थे, जेफ बेजोस। तो Adani जो थे वो सितंबर 2022 के अंदर जेफ बेजोस को भी जो है रिप्लेस करते हैं और सेकंड रिचेस्ट पर्सन बनते हैं एलोन मस्क पहले नंबर पर, और फिर कौन आ जाते हैं, Adani आ जाते हैं, जेफ बेजोस को रिप्लेस कर देते हैं। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आती है 24 जनवरी 2023 को। उसके बाद में अच्छा हिंडनबर्ग क्या है, कंपनियों को कंपनी को जो है शॉर्ट लिस्ट करती है, शॉर्ट सेलिंग की भाई वो शॉर्ट सेलिंग कर रही है, मतलब वो गलत गलत तरीके से, इलीगल तरीके से जो है वो अपने शेयर की वहाँ पर मार्केटिंग कर रही है।
ठीक है, तो world fourth richest man at the time, जिस समय रिपोर्ट आई थी उस समय Adani जो थे वो विश्व के चौथे सबसे अमीर व्यक्ति थे। फिर वो टॉप टेन के लिस्ट में आए और फिर जो है वो तीसवें स्थान पर पहुँच जाते हैं और उनकी नेटवर्थ जो है वो केवल 40 बिलियन डॉलर पहुँच जाती है, मतलब बहुत ज्यादा नीचे जो है वो इनकी स्थिति आ जाती है। और उस समय किसी ने शेयर खरीदा होगा साढ़े चार सौ रुपए का, आज उसकी कीमत लगभग ढाई हजार पहुँच चुकी है। ठीक है, मतलब किसी ने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया होगा तो ये मान के चलिए कि आज जो है वो लगभग लगभग पांच छह लाख उसके आराम से बन चुके होंगे। तीन जनवरी 2024 को जब सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट आती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को एक रिपोर्ट सबमिट होती है सेबी की तरफ से, सीबीआई की तरफ से, कि हम जो है अभी मामले के अंदर जाँच कर रहे हैं, इनकी जो जितनी भी कंपनियाँ हैं उनके अंदर केवल तीन कंपनियाँ बाकी हैं और अगले तीन महीने के अंदर जो है वो हम लोग रिपोर्ट को कंप्लीट करके दे देंगे। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यहाँ पर Adani जो है वो बिल्कुल क्लीन चिट है, इनके पास में कोई ऐसे दस्तावेज नहीं है या फिर इन्होंने शॉर्ट सेलिंग की है, ऐसा कुछ भी नहीं है, इसलिए इनको क्लीन चिट दी गई। और उसके बाद में इनका शेयर मार्केट जो है वो काफी हद तक बहुत ऊपर तक पहुँच जाते हैं। तो एक छोटा सा लेक्चर जो है, लेकिन काफी लंबा हो गया, आप लोगों के लिए 75 डेज का एक चैलेंज जो है वो लिया गया है। देखते हैं कितने स्टूडेंट जो है, कितने लोग जो है वो इससे जुड़ते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा जो आज के यूथ को परेशान कर रहा है वो ये है पॉर्न एडिक्शन। कैसे आप लोग बाहर निकले, इसके लिए चैलेंज आप लोग को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। कोड यूज कीजिएगा चैलेंज, और जब से आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, करते हैं, तब से ही आपका चैलेंज जो है शुरू हो जाता है। इनके जो रूल्स हैं वो ऐप के ऊपर अवेलेबल है। सबसे पहला ही वीडियो जो है वो किसका है, रूल्स का है। आपको रूल्स जो है वो बहुत अच्छे से फॉलो करने पड़ेंगे। टेलीग्राम चैनल है दीपक इंदौर ऑफिशियल, आप लोग मुझे यहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। लेक्चर की pdf और अदर डिटेल जो है वो आप लोगों को अवेलेबल हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।